चलो अभी रेडी हो गुए है यहाँ पर आप लोगों को दिखाई देगा टमडर का पेस्ट ओई प्याज यहाँ पे नमक है हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर इस तरह है लसन अधरक मिर्ची और कोतंबीर अधर को अधर को सब्सक्राइब करता है और आज कुछ तो इसले में कीचन में आज कुछ बनाने वाला हो तो आपको बताओगा और अभी जर्ष्ट है ना भाइजान ने जो प्राउंस जिंगा रहता है ना वह लाए जर्ष्ट मार्किट से क्योंकि भूत के दिन जैसे मैंने आए तो अभी गाड़ी आई मतलब वह जो अपने को मार्किट में बोले थे अंकल ने के मंगल की रात में मतलब यह टाइम में गाड़ी आती है फिश की मार्किट में तो जस्ट आई तो भाईजान का दोस्ता उन्होंने फोन के क्या आजाओ मच्छी आई तो भाईजा ने लेकी आये ये देखो कोकनी मदे 7 मंता देला कोकनीतला 7 मंता ध्याला आज बननार आये अपले घरी 7 तराता हाला साफ कराईचाई आनी बनवाईचाई यह आशे 3 आणनेली आये हाएक आनी आजुनीते 2 आये 1 मिनिटा हेट 3 कोडी गेले आज जबर्दस मोटे मोटे बहुत बड़ी बड़ी है और फरस्ट टाम घर पे तो नहीं लेकिन मैंने फर्स्ट टाम देखाऊ भाजाने तो ऐसे लाते लेकिन आज मैं यहां पर रहा तो फर्स्ट टाम इसको साफ भी मैं खुद करूगा और इसको बनाऊगा भी मैं मैं और भाईजानंद दोनों बनाएगे इसको तो चलो टाइम वेस्ट नहीं करते जल्दी से साफ करके लेता हूं और आप लोगों को बता हूं का इसको किस तरीके से साफ किया जाता है ठीक है आजयो देखो चलो आजयो अभी साफ करता हूं इसको साफ करने का बहुत इजी तरीक है सबसे पहले जो बड़े बड़े आंग्ले है ना इसको यहां से नीकलने का जयसा खेकड़ा है तो यह चीजे चीजे रखने के शालने के लिए क्युक्त इस सालनको भी एन टेस्ट आता है क्यों कहती है ह Senhor अ में और यह झो ही सट्था आज इसको खाने मतलब लेने की स्थिमाल नहीं करने आज ओर फेक देने का यह सकते तो इस्को शुआऱघा देता हूं बहुत ही ताजा एकदम फ्रेश आप लोग भी देख सकते शायद आप लोगों को पता चलेगा क्योंकि इसी देखकर जो मच्छी लेते जिनको पता है कि ताजा खत्चा है वह लग मेरे बरोबर वह लग कात कि ताजा चीज खत्ची है और इसको ब्यादेगों यह चीज है ना यहाँ पर इसको निकल के फेक देने का एक आपनम इस्टीमन नहीं कर सेख दिखाने में तो इसको भी निकली के फेक दता हो यह भी चीज है इसको भी निकल के फेक देने का है और साफ कर देता हैं इसका थोड़ा ध्यान रखो क्योंकि चूबेगा ना तो खून तो आएगा लेकिन पोईजन टाइप में रहता है तो इसको आराम से तुर्णा मनता है देखो भूत तेज रहता है तो इसको सांबल के साफ करना पड़ता है तो देखो अभी साफ हो गई है यह और अभी इसको यहां से निकलता हूँ इसको पाशुमी करते हैं यहां से बतारते हैं इस थरीके से इसको निकालनेगा यह उपर कोवर रहता है तो इसको निकल के टेक देनेगा तो इसको यह उपर कि खीक निकलने का सा वह इसा पकर के खिचने का तो अच्छने क्यूश दी निकल गयाता है वह और ये न अंदर वाला ये भी निकलने का या ऐसा निकल देने का बहुत से लोग इसको खाते हैं लेकिन हम लोग नहीं खाते हैं तो इसको इस तरह किसे साफ करने का यहाँ पर भी है इसको भी साफ कर देता हूँ अब भी साफ करके हो चुका है जो लॉब्स्टर बोलते हैं उसके बाद प्राउंस बोलते हैं उसके बाद और क्या बोलते हैं हां आपने कोकनी में शेवन बोलते हैं भूसारेस यह के ना में तो चलो बहरे हैं ठीक प्लोれ ही को भी साफ करके नमक है, हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर, इस तरफ है लसन, अधरक, मिर्ची और कोतम भी, यहाँ पर जो भी हरा मसला मैंने आपको बताया, उसका मैंने पेस्ट बनाया हो, और इसको इसको इस्तिमाल करेगे, तो यह सब मसाला है, आज के लॉबस्टर को, आज के करतन में डालने का है, और बनाने का है, ठीक है, तो चलो जल्ली से आप लोगों बताता हो, तो अभी तेल डालके हो चुका है, तेल थोरा गरम होना मंगता है, उसके बाद प्यास डाल होगा, थोरा सा तेल गरम होने के बाद प्यास डालेगे ना, तो प्यास अच्छी तरह स से फ्राय होता है तो जल्बाजी नहीं करना मंगता है तोड़ा तेल को है ना मतलब गरम होने को देने का उसके बाद प्यास दलने का चेक करने का तोड़ा सा डलके देख अभी तक तेल गरम ने हुआ है तो थोरी देर के बाद डालूगा में अभी तेल तेल गरम हो चुका है और प्यास दाल दियाओ अब यह अब यह अच्छे से प्यास को फ्राइए करने का है थोड़ा हलका अलाल लाल होना मंगता है इसके बाद वाक्की के जो मसले वह बसाता हो कही से लाने करें तो कुपी का शोग है ना हमारे घर में सब को है सब भायों को है और ऐसा नहीं है तो आज दिल करता था इतना अच्छा इतनी एच्छी फिश लाए तो सोच्छा क्योंने आप लोगों को भी बताओ कि किस तरीके से मैं बनाता हूँ आप लोगों से भी शेर करूं तो देखेगे अभी सब अभी एक फ्राइ तो हो चुका है प्यार्ज अभी डालता हूं मैं त सब्सक्राइब का पेस्ट पच्छे से निला नेका खाना बाना ने को कुछ नहीं लेकिन पसी नहीं इतना आता है ना अभी गिला हो चुका हूं और फैन भी बन किया हूं क्यूंकि ग्यास चालू है तो ग्यास बंद होगा इसकी वाज़े से फैन बन किया हूं पसीने से पूरा गिला हो चुका हूं तो फटा फट जल्यली करके बताता हूं तो टामाडर को है ना थोड़ा सा डखकन रखके अच्छा इससे वह पक जाता है तो थोड़ी देके अबाद इसको इसका डखकन नि हे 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 वाज़े जबर्दस और थोड़ा सा पकना मुलता है उसके बाद मसाला लगता हूं अब यह अच्छे से फ्राइ हो चुका है तो आज और टामाडर अब मसाला लाओ देता हूं यह रा मसाला जो रेड़ी किया हूं और डाल देता हूं इसको ठोछा सा पकने देनेगा दक्कन रखता हूं तोरा सा पकाता हूं अभी इसको देखता ह及 दंटा हूं कितना रेड़ी हो चुक है अ कि आज कि तो अच्छे से फ्रोग गया दो टीमिंडा इना इसको पकाने का अच्छे तीरीक AJ n.ट कि पर बाखिए का देखता हो लगेगा तो डाल दूबा के कम रहेगा चलेगा ज्यादा होना नहीं माँंगा है अभी हल्दी डलने कि आप हल्दी दिया इसी डाल लेका यहाँ पर मिंट्शी पाउड़ अरे यह डाल लेका अच्छी से फ्राइट करने के लिए मिक्स करता हूँ उसके बार धक्कन रखने का फीसे उसको पखने को देने का और फिर देखने का क्या हाल है यह तो आपको बताने भूल गया कि चावल भी बना के रेडी हो चुके रोटी भी है चावल भी है तो अभी फाइनली अपना मसला हुआ है रेडी अभी इसमें लॉप्स्टर को डालेगे यूदके मसला रेडी हो चुटा है चलो ओ हुआ है अच्छे से इसको मिक्स करने का अ अब थोरा सा पानी डाला और इसको पकने को रखां अब इसके उपर डखकन रखता हुआ फिर थोरी दिर के बाद चेक करेंगे अच्छे लोग बग और दस पंदर मिनिट जाए यह और दस मिनिट को जाएए और दस मिनिट के बाद मैं आपको मिलता हो खाने पर तो अभी खाने के लिए बैटाओ और यहां पर देखो सब रेडियो जुका है निकाला फ़र लेट हो आप लोगों बताने के लिए अब इस्टाइड करते हैं मुझन लिए निस्टाइड किये मुझन कैसा लगा है अभी मुझन करता हूँ तो बढ अभी जस्ट खाना खाके हो चुका है और वाकई इतना मजा आया है ना यार खाना खाने के लिए क्योंकि टेस्टी भूट टेस्टी हुआ था खाना और क्या बताओ खुद की तारीफ करने को भी अच्छा नहीं लगता है अब फोन है उदर उपर और क्या बताओ खुद की तारीफ करने के लिए अच्छा नहीं लगता है लेकिन वाकवी में खाना बहुत जबर्दस मना था तो देखे आप लोग ने आज का व्लॉग पूरा वीडियो आपे एंड करते वीडियो को लाइक करो शेयर करो कमेंड करो सब्सक्राइब करो बाइबाइब और अगर मेरे चैनल पर अब लोग नहीं तो सब्सक्राइब करो तो खुदा अफिस मिलते हो आप इस अगली नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब टेकर मसलाम